Hello everyone, मैं हूँ नीलू और आप सबका मेरी चैनल नीरू प्रकास में स्वागत है। विश्यू आप वारी वारी हापी न्यूए यह और वेल्कम तो 2021। इस साल कोविड खतम हो जाए और हम लोग अच्छे से घूम सकें बाहर जा सकें। वैसे मैं अभी भी बाहर हूँ और मैं इक होटल रूम में हूँ और मैंने सोचा कि क्यों ना फादा उठाया जाए तो मैं वीडियो शूट कर लूँ। आज का वीडियो है कॉंपरेजिए वीडियो विट्मिन पॉंट्स बीवी क्रीम और गानिय बीवी क्रीम। मैंने दोनों यूज किया पॉंट्स भी यूज किया है और गानिय भी यूज किया है तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बीवी क्रीम के बारे में क्रीम होता गया है बहुत लोग नहीं जानते की बीवी क्रीम क्या होता है तो मैं उनके लिए बटा दू बीवी क्रीम को हम ब्लैमस बाम भी कहते है और व्यूटी बाम भी करते हैं जो क्रीन से आपको यह मिल जाएंगे तो चलिए कॉंपरेजिंग्र की बाथ करते हैं सबसे पहले ना फ्लन पैकेजीन में ौकाय यह पिन्स का है यह इस तरह की पैकेजिंग में आता है है लेख सकते हैं इस तरह की और गारी बीबी क्रीम यह इस तरह की कार्डट में आता है दोनों की packaging मिलाके दोनों की अच्छी ही है और यह यह भी 18 ग्राम का पैक है आपको यह भी 120 में मिल जाएंगा और यह भी 18 ग्राम का पीक है यह 125 में बट आपका ट्यूब है बहुत सुन्दर सा ट्यूब में यह एविलेबूल होता है बहुत खूबसुरत सा है और यह गानियर का है यह इस तरह से अब हम number two comparison के तरफ चलते हैं number two में हम texture और features के बारे में बात करेंगे texture के मामले में यह जो है आपको थोड़ा सा powdery वगेरा powdery creepy type का आएगा मैं दिखा दूंगी और यह जो है यह flowy type का इसका texture रहता है और यह गानिय बीवी क्रीम जो है यह SPF 24 PA++ UVA और UVP protection देता है and Ponce BB cream जो है SPF 30++ देता है तो दोनों sunscreen की तरह आप यूज कर सकते हैं number three हम बात करेंगे सेट्स के बारे में गानियर जो है यह सिफ वन ही सेट्स में आता है and यह Ponce BB cream दो सेट्स में आता है अब हम बात करेंगे कि which one one is suitable for wily skin और dry skin इसका texture जो है flowy type का है creamy flowy type का है तो यह dry skin वालों के लिए best है but अगर आपकी skin wily है तो यह लगाने के बाद आपकी skin और भी ज़्यादा wily कर देगी in summer but winter में आप इसे लगा सकते हैं में मुझे बहुत अच्छा texture देता है skin पर even skin tone भी देता है and यह आपको dry skin के लिए अच्छा है in summer but in winter आपकी skin थोड़ी dry है तो आपकी skin को moisturize कर लें तभी यह लगाएं तो अब हम बात करें के conclusion की which one is better तो अगर compare किया जाए तो दोनों की price में थोड़ा बहुत का difference है packaging points की बहुत अच्छी है यह तो यह निकलने के बाद आपको messy नहीं होता है बट गानिय की जो है यह इस तरह की packaging है यह थोड़ा सा messy type का हो जाता आप देख सकते हैं थोड़ा packaging में यह bonds भी वी की नहीं बाजी मार लिया price में दोनों की price में थोड़ा बहुत उपर नीचे है तो price में चल सकता है and second हम बात करेंगे moisturization की for winter winter में moisturization के लिए आपको यह मौस्ट आपकी skin को मौस्ट्राइज करेगा मतलब अगर आप winter में इसे use कर रहे हैं तो आप इस skin को मौस्ट्राइज करने की कोई नीद नहीं है but अगर आप winter में पॉंस बीवी क्रीम लगा रहे हैं तो आप अपनी skin को बहुत अच्छे से मौस्ट्राइज कीजिए तभी इसे लगाईए तो मौस्ट्राइजेशन में गानिये बीवी क्रीम ने बाजी मार ली Now Last Conclusion Which One Is Best For Winter This One?" विंटर के लिए ये Best है आप ॵिंटर में इसे यूज करे wszyscy. तो यह बहुत अच्छा है क्यूंक करती हूं कि लिए सही है रवटी ये विंटर के लिए ugh cow तो ये विंटर में ? विंटर के लिए Best आप विंटर में इसे लगाई है और summer में इसे लगाएं, but for winter purpose, this one wins, यो पसंत आये, तो please मेरी वीडियो को like करें, share करें, comment करें, और मेरी चैनल पर अगर आप नहीं है, तो मेरी चैनल को subscribe चरू करें